नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दीपक उपाध्याय और आप देख रहे हैं India ab bolega YouTube news channel. Sapa मुखिया अखिलेश यादव के निर्देश पर विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष राम गोविंद चौधरी के नेतृत्व में पार्टी का 11 सदस्यीय जांच दल रविवार की दोपहर jaunpur के चकमिर्जापुर गांव में पहुंचा। यह दल तिलकधारी यादव के घर पहुंचा, जहां पुलिस अभिरक्षा में मृत कृष्ण कुमार यादव उर्फ पुजारी के परिजनों से मुलाकात की। परिजनों द्वारा पुलिसिया बर्बरता की दास्तां बयां की तो राम गोविंद चौधरी ही नहीं, टीम में शामिल सदस्यों की भी आंखें छलक उठी। जांच टीम ने पीड़ित परिवार से वादा किया कि न्याय दिलाने के लिए हर स्तर पर संघर्ष किया जाएगा। घर पहुंचते ही राम गोविंद चौधरी व अन्य सदस्यों ने मृत kishan yadav के चित्र पर माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि दी। पिता तिलकधारी, माता सुरसती देवी, भाई अजय व प्रदीप यादव ने पुलिसिया बर्बरता सुनाई। बेटे के गम में तिलकधारी व सुरसती देवी बिलख बिलख कर रोते रोते बेसुध हो जा रहे थे। दरवाजे पर उमड़ी भीड़ से परिजनों को बरामदे में ले जाकर राम गोविंद चौधरी ने अपना परिचय दिया। कहा कि सपा मुखिया अखिलेश यादव ने आपका दर्द जानने, संवेदना जताने और पूरे प्रकरण की जांच कर न्याय दिलाने के लिए संघर्ष करने मुझे आपके पास भेजा है। आश्वस्त किया कि जब तक दोषी पुलिसकर्मियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई नहीं होगी, तब तक पार्टी चैन से नहीं बैठेगी। जांच टीम में शामिल पूर्व मंत्री व शाहगंज के विधायक शैलेंद्र यादव ललई, मछली शहर के विधायक जगदीश सोनकर, मल्हनी के विधायक लकी यादव, सपा जिलाध्यक्ष लाल बहादुर यादव, पूर्व विधायक ओम प्रकाश उर्फ बाबा दुबे, श्याम बहादुर पाल, हिसामुद्दीन आदि के अलावा पूर्व विधायक श्रद्धा यादव, राजनाथ यादव, राहुल त्रिपाठी, विकास यादव, लालचंद यादव लाले, गुलाब यादव आदि मौजूद रहे। शांति व्यवस्था को पुलिस व पीएसी के जवानों की भी तैनाती की गई थी।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटी जरूर दबाइए।